नमस्कार मित्रों, मैं हूं रविंद्र और स्वागत है अपने YouTube channel RAVINDRA MONITOR पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपने अपनी ग्राम पंचायत में नरेगा योजना के अंतर्गत कुछ साल पहले कार्य किया था और आपने एक नया जॉब कार्ड भी बनवाया था, अब आप अपनी ग्राम पंचायत में नरेगा में फिर से कार्य शुरू करना चाहते हैं तो आपको अपना जो जॉब कार्ड नंबर है अब याद नहीं है, लेकिन आप उस जॉब कार्ड नंबर को फिर से प्राप्त कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैंने इसकी कंप्लीट जानकारी दी है कि आप अपना जो पुराना जॉब कार्ड नंबर है किस तरह से पता कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों नरेगा जॉब कार्ड का नंबर पता करने के लिए आपको नरेगा की ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने इस वेबसाइट का लिंक दिया है, आप क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली इस पेज पर आ जाएंगे। आपके सामने कुछ इस तरह का इसका इंटरफेस ओपन होगा। अब आपको यहाँ पे थ्री लाइंस का मेन्यू दिया होगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। इस मेन्यू में काफ़ी सारे मेन्यूज ओपन होते हैं। उसके बाद आपको की फीचर्स का मेन्यू दिया है, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे रिपोर्ट्स का एक मेन्यू मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने यहाँ पे स्टेट का एक ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप एक नए पेज पर रिडायरेक्ट किए जाएंगे जिसमें सभी राज्यों के नाम यहाँ पे शो किए जाते हैं। आप अपने राज्य के नाम पर क्लिक करेंगे। उसके बाद फिर से एक नया पेज आएगा जिसमें यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट की लिस्ट दी हुई है, जो कि उत्तर प्रदेश में जितने भी ज़िले हैं, डिस्ट्रिक्ट हैं, उनके नाम होंगे। यहाँ से आप अपने डिस्ट्रिक्ट, अपने ज़िले के नाम पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज फिर से एक ओपन होगा। उसके बाद यहाँ पे आपके ज़िले में जितने भी ब्लॉक हैं उनके नाम यहाँ पे शो होंगे। आप अपने नज़दीकी ब्लॉक पर क्लिक करेंगे। आपके ब्लॉक में जितनी भी ग्राम पंचायतें हैं उनके यहाँ पे नाम आपको दिखाई देंगे। अब यहाँ से आपको अपनी ग्राम पंचायत के नाम पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप ग्राम पंचायत रिपोर्ट्स पे यहाँ पे लॉगिन हो जाएंगे। यहाँ पे आपकी ग्राम पंचायत में जो भी मनरेगा से रिलेटेड रिपोर्ट्स है वो यहाँ पे अपडेटेड रहती है। यहाँ से अपना जॉब कार्ड नंबर पता करने के लिए आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन रजिस्टर इस पर आप क्लिक करेंगे।
उसके बाद आपके सामने आपकी ग्राम पंचायत की जो जॉब कार्ड की सूची है वो ओपन हो जाएगी। कितने यहाँ पे रजिस्ट्रेशन टोटल हुए हैं, उन रजिस्ट्रेशन में कितने जॉब कार्ड डिलीट हुए हैं, क्या रीज़न था, वो सारी डिटेल्स आपको इस सूची में देखने को मिल जाएगी। जैसे कि मैं यहाँ पे अपना नाम सर्च करना चाहता हूँ तो यहाँ पे सर्च करने के लिए आप थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद फाइंड इन पेज पर क्लिक करेंगे। अगर आप लैपटॉप से सर्च कर रहे हैं तो आप कंट्रोल एफ टाइप करेंगे। उसके बाद यहाँ पे फाइंड करने का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आप अपना जो Job Card Number है उसको यहाँ पे टाइप करेंगे। टाइप करने के बाद ये Job Card Number है हाईलाइट कर दिया जाता है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं जो जॉब कार्ड के ऑनर रहते हैं वो यहाँ पे नाम उनका शो होगा। उसके बाद उस जॉब कार्ड में कितने फैमिली मेंबर ऐड हैं उनके नाम यहाँ पे आएंगे। तो यहाँ पे जॉब कार्ड का जो ऑनर नाम है वो यहाँ पे लिखा हुआ है और यहाँ पे जॉब कार्ड पर जो सदस्य ऐड है उसका नाम दिया हुआ है। उसके बाद इस जॉब कार्ड के ऑनर के जो पिता का नाम है वो क्या है वो यहाँ पे दिया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे ये जॉब कार्ड अभी जारी है या नहीं, यहाँ पे जो स्टेटस है वो दिखाया जाता है। जैसे कि अगर किसी रीजन से किसी का जॉब कार्ड डिलीट हुआ है तो उसका स्टेटस कुछ इस तरह का दिखाएगा और यहाँ पे आपको ये भी शो करेगा कि ये जॉब कार्ड कब क्रिएट किया गया है। सो दोस्तों, इस तरह से आप अपने ग्राम पंचायत रिपोर्ट्स पे जाकर ग्राम पंचायत की सूची में अपना जो Job Card Number है पता कर सकते हैं।
सो दोस्तों, उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद है तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लें।